हेलो दोस्तों, welcome back to our YouTube channel. तो दोस्तों आज मैं इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ UPRVUNL JE के पेपर के बारे में, ठीक है। ये 2019 का पेपर है, तो इसी का मैं सॉल्यूशन कराऊंगा इस वीडियो में, जिसमें नॉन टेक का सॉल्यूशन कराऊंगा आज मैं। तो इसमें क्या-क्या कराऊंगा, रीजनिंग, हिंदी और जीके, तीनों जो आते हैं उन सब का सॉल्यूशन कराऊंगा इस वीडियो में। ये पहला पार्ट है जिसमें मैं रीजनिंग कराऊंगा, अगले पार्ट में हिंदी और जीके दोनों करा दूंगा, ठीक है। तो देखो, जितना ज़रूरी टेक्निकल का जो सिलेबस होता है कवर करना, उतना ही ज़रूरी ये होता है। इसमें अगर थोड़ी सी भी मेहनत कर लोगे तो अच्छे नंबर ले आओगे। अब रीजनिंग में 20 क्वेश्चन आते हैं, तुम थोड़ी सी मेहनत कर लोगे तो 20, 19, 18 पक्के आ जाएंगे, ठीक है। क्योंकि ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं बनते, नॉर्मली अब पूछा जाते हैं, तो आप कर सकते हो। तो इस वीडियो में इसी के बारे में बात करने जा रहा हूँ। तो चलते हैं हम रीजनिंग पे, ठीक है, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए, कि तुम तुम्हारा पेपर नज़दीक है बहुत ही। रीजनिंग अच्छी करनी है तो उसके लिए प्रैक्टिस कर लो बस, और कुछ नहीं है। प्रैक्टिस कर लोगे सारे क्वेश्चन करके आ जाओगे। तो देखो ये पेपर है और इसमें पहला क्वेश्चन दिया है, चूहे, स्तनधारी और कौवे, इनके बीच जो डायग्राम के थ्रू एक रिलेशन है उसको तुम्हें सही ऑप्शन चूज करना है, कौन सा सही ऑप्शन है, ठीक है। उस वेन आरेख का चयन करें जो वर्गों के दिए गए सेट के बीच संबंध का सबसे अच्छा वर्णन करता है, ठीक है। चूहे, स्तनधारी, कौवे, ठीक है। चार ऑप्शन दिए हैं, चार में से एक आपको चूज करना है, कौन सा राइट है कौन सा, ठीक है, करेक्ट है। तो देखो स्तनधारी, स्तनधारी के अंतर्गत कौवे आएंगे कि चूहे आएंगे या दोनों आएंगे? देखो चूहे आएंगे, क्योंकि चूहे स्तनधारी होते हैं, तो चूहा आ गया, ठीक है। कौवा भी आएगा क्या? नहीं आएगा, क्योंकि कौवा स्तनधारी होता ही नहीं है, तो वो बिल्कुल अलग हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ये, ये बिल्कुल सही है। तो इसका आंसर देखो कौन सा है, पहला दूसरा तो दिया नहीं ऑप्शन में, तीसरा भी नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, ठीक है। अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो इसमें क्या दिया है, select the Venn diagram that best represents the relationship between the given set of classes of human beings, ठीक है। इसमें दिया है फीमेल्स, मदर्स और ह्यूमन बीइंग्स, इन तीनों के बीच एक रिलेशन दिया है डायग्राम के थ्रू, उसे आपको चूज करना है, ठीक है। तो देखो ह्यूमन बीइंग्स, ह्यूमन बीइंग्स के अंतर्गत क्या आ जाएगा, फीमेल्स आ जाएंगे, फीमेल्स और फीमेल्स के अंतर्गत मदर्स, तो इसका आंसर ये सही होना चाहिए, ठीक है। तो पहला तो है नहीं, दूसरा, तीसरा, तीसरा आंसर सही है, ठीक है। तो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखो क्वेश्चन को पहले पढ़ना जरूरी है। निम्नलिखित प्रश्न में चार अक्षर समूह दिए, ठीक है, जिसमें से तीन किसी प्रकार से समान है, ओके, जबकि चौथा भिन्न है, ठीक है। इन तीनों में से, तीनों के चार ऑप्शन दिए हैं, चार में से कोई तीन समान है, एक इन अलग है बिल्कुल इनसे, ठीक है। तो उसी को आपको चयन करना है, ठीक है, उस अक्षर समूह को पहचाना है जो अन्य से भिन्न है, डिफरेंस है, ठीक है, डिफरेंट। तो देखो पहले क्या होना चाहिए कि आपको इनकी वो आनी चाहिए नंबरिंग, जैसे के कितने नंबर पे आता है, एम कितने नंबर पे आता है। तो ठीक है, ये तो खैर इजी क्वेश्चन है, K L M N O P Q, ठीक है। देखो के एल, एक एल बीच में आ रहा है, ठीक है, के के बीच में क्या आ रहा है, के के बीच में के एल एल आ रहा है, ठीक है। एम एन, एन आ रहा है, M N O, O P, एक पी आ रहा है, मतलब एक एक का बीच में डिफरेंस आ रहा है। के के बाद एल नहीं है, एम है डायरेक्ट, एम के बाद एन नहीं है, ओ है डायरेक्ट, ओ के बाद पी नहीं है, क्यू है। ऐसे ही ओ के L M N O P, P नहीं है, क्यू है, आर नहीं है, एस है, टी नहीं है, यू है, ठीक है, मतलब एक छूट रहा है। ऐसे ही इसमें B C D E F G H, एक एक छूट रहा है। लेकिन फोर्थ ऑप्शन में क्या हो रहा है, ए बी सी, मतलब यहाँ तो सही है, बी छूट रहा है, सी डी ई, एक डी छूट रहा है, ई एफ यहाँ पे नहीं छूट रहा है, तो ये अलग हो जाएगा, ठीक है। और वैसे देखोगे तो क्या हो रहा है कि के एल एम, ठीक है, ये अगर नंबरिंग से देखोगे तो ये दो पे आता है, ये चार पे आता है, ये छः पे आता है, ये आठ पे आता है, दो चार छः आठ, सही में आ रहा है, तो इस तरह से हो जाएगा। इसमें क्या आ जाएगा, वन थ्री फाइव सिक्स, तो one three five six, one three five seven होना चाहिए, लेकिन सिक्स हो रहा है। इस तरह से भी कर सकते हो, तो जैसा अच्छा लगे उस तरह से, ठीक है। अब देखो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर। निम्नलिखित प्रश्न में चार शब्द दिए गए हैं जिसमें जिनमें से तीन किसी प्रकार से समान है जबकि चौथा अलग है। शब्द को पहचाने जो अन्य से भिन्न है, ठीक है। तो देखो चार ऑप्शन दिए हैं, वही डिफरेंट शब्द चुनना है, ठीक है। इसमें क्या है, रासायनिक विज्ञान, प्राणी विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, ये क्या है, एक सब्जेक्ट के नाम है एक तरह से। रासायनिक विज्ञान क्या है, पढ़ते हैं इसे हम। भाषा ये अलग है, ये भाषा है और ये क्या है, ये एक तरह से सब्जेक्ट है एक तरह से। क्या है, जैसे विज्ञान का एक पार्ट ही है, ठीक है, रासायनिक विज्ञान, प्राणी विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, ये बायोलॉजी का एक पार्ट है। तो ये जंतु विज्ञान है, तो ये सब पार्ट है। और ये क्या है, ये एक भाषा है, लैंग्वेज है, तो ये क्या है, बिल्कुल अलग हो जाएगी, ठीक है। तो देखो बहुत इजी आते हैं, आप अच्छी तरह प्रैक्टिस कर लो, पूरे क्वेश्चन करके आओगे।
ये क्वेश्चन देखो, ये क्या कह रहा है, यदि ए को माइनस, ए को माइनस, ए को माइनस, बी को डिवाइड, बी की जगह डिवाइड, ओके, और सी की जगह मल्टीप्लाई, सी की जगह मल्टीप्लाई प्रतिस्थापित किया जाए, और डी की जगह क्या है, डी की जगह प्लस। देखो ए की जगह क्या था माइनस, बी की जगह क्या था डिवाइड, और सी की जगह क्या था मल्टीप्लाई, और डी की जगह प्लस, ठीक है। तब क्या कह रहा है, तो व्यंजक के लिए मान क्या होगा, तो इसे सॉल्व करना है। देखो बोर्ड मास रूल आपने पढ़ा होगा, बोर्ड मास, ठीक है, तो उसमें क्या होता है, पहले डिवीजन होता है, पच्चीस बट्टे पंद्रह इंटू पच्चीस बट्टे पंद्रह इंटू थर्टी, तो पंद्रह से तीस काट देंगे, ठीक है। चलो इसे करके दिखाऊं, यहीं ध्यान से देखो, देखो पैंतीस ऐसे कैसे लिखा रहना है, ठीक है, माइनस, ठीक है, ऐसे ही कैसे पच्चीस, पच्चीस डिवाइड बाई पंद्रह मतलब पच्चीस बट्टे पंद्रह, ओके, मल्टीप्लाई तीस और प्लस पाँच, ऐसे के ऐसे, ठीक है। बस क्या किया हमने, बी की जगह पच्चीस बट्टे पंद्रह लिख दिया है, तो क्या करो पंद्रह से तीस को काट दो, कितनी बार, दो बार, ठीक है, दो बार कटेगा तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा तुम्हारा पच्चीस, पैंतीस माइनस पच्चीस इंटू दो प्लस पाँच, ठीक है। बोर्ड मास रूल क्या कहता है, पहले डिवाइड फिर मल्टीप्लाई, तो मल्टीप्लाई कर दो, यहाँ कितने का मल्टीप्लाई हो जाएगा, दो का, कितने में, पच्चीस में, पच्चीस दूनी पचास। अब कितना आ गया हमारा, पैंतीस, पैंतीस माइनस पचास और प्लस फाइव, ठीक है। तो इसे सॉल्व कर लो। अब क्या है इसमें कितना हो गया ये, पैंतीस पचास माइनस दस, माइनस दस आंसर आ रहा होगा, ये देखो माइनस दस आंसर आ रहा है, सही में आया कि नहीं आया, इस नॉर्मल है, बस तुम्हें क्या करना है, जैसे जैसे वो कह रहा है उसी की तरह चलना है बस, और कुछ नहीं है। उसने कहा ए की जगह माइनस तो माइनस, बी की जगह डिवाइड तो डिवाइड, सी की जगह मल्टीप्लाई तो मल्टीप्लाई। बोर्ड मास रूल आपको पता ही होगा, पहले डिवीजन फिर मल्टीप्लाई फिर उसी तरह से, ठीक है। बोर्ड मास में पूरा ब्रैकेट होता है सबसे पहले तो, तो क्वेश्चन दिया है उसी के हिसाब से कर लेना, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो देखो ये आकृति से सवाल है, आकृति से इसमें कई सवाल पूछे हैं, तो आकृति के अगर आप चाहो तो मैं सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन की एक वीडियो बना के ले आऊँगा, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की, सारे आकृति के जितने भी रिलेटेड हैं वो सब आकृति के क्वेश्चन एक वीडियो में ला के आज ही अपलोड कर दूंगा। तो यदि आप चाहो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना, ओके।
इसमें क्या है कि निम्नलिखित प्रश्न में चार आकृतियाँ दी गई हैं जिनमें से तीन किसी प्रकार समान है, ठीक है, और चौथी क्या है, अलग है, उसी को चूज करना है। तो देखो ध्यान से देखो, चलो छोटा कर लेते हैं इसे, चारों आकृतियाँ देखो। इसमें क्या है, पहली आकृति क्या कह रही है, पहली आकृति देखो, पहली आकृति में क्या दिया है कि जो अंदर वाला जो पार्ट है उसमें कितनी साइड है, फोर साइड है, ठीक है। देखो एक दो तीन चार, और जो ऊपर उसके जो आउटर में है उस पर उसकी कितनी साइड है, उसकी पाँच है। देखो मतलब ये पंचभुज है, ऊपर वाला, बाहर वाला और अंदर वाला चतुर्भुज है, मतलब एक साइड कम हो रही है, बाहर वाले में एक ज़्यादा, अंदर वाले में एक कम, मतलब बाहर वाले में पाँच साइड, भीतर वाले में चार साइड, एक कम, और उसके अंदर वर वो गोला, ठीक है, गोला मतलब वृत्त, सर्किल, ठीक है। ऐसे ही दूसरे ऑप्शन में भी देखो छः साइड दी हैं और छः साइड के अंदर अंदर वाले के कितनी दी हैं, पाँच, मतलब एक घटी है फिर सर्किल है, तो ये भी उसी टाइप का है पहले वाले टाइप का। तीसरे वाले में देखते हैं, तीसरे वाले में क्या दिया है, ट्रायंगल दिया है और ट्रायंगल के अंदर ट्रायंगल दिया है, तो ये मतलब अलग है। अच्छा चौथा और ऑप्शन देखो, चौथे में क्या दिया है, वो पहले दिया है, पहले वर्ग दिया है स्क्वायर, फिर ट्रायंगल दिया, फिर सर्कल दिया है, तो ये भी सही है। पहले वाले में कितनी साइड है, फोर, और जो उसके बाद में जो अंदर है उसमें कितनी साइड है, थ्री, तो मतलब एक घटी है साइड। लेकिन जो तीसरा ऑप्शन है उसमें क्या है, उसमें तीन पहले में भी है, तीन जो उसके अंदर है उसमें भी है, तो ये ऑप्शन बिल्कुल डिफरेंट हो जाएगा, यही सही आंसर है। तो आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दी गई आकृति में कुल कितने त्रिभुज मौजूद हैं। देखो ट्रायंगल गिनने की कुछ ट्रिकें होती हैं, लेकिन इसमें कोई ट्रिक लगती दिख नहीं रही, ये सिंपल सा है, ज़्यादा भी नहीं है, तो इसे गिनना चाहिए, तुरंत गिन जाएगा। तो देखो इसमें क्या है, देखो एक तो ये हो गया, ठीक है, दूसरा ये हो गया, तीसरा ये हो गया, चौथा ये, पांचवा ये, और छठवां देखो ये हो जाएगा, छठवां ये, इस तरह से ये, ये पूरा ये ट्रायंगल। तो इस तरह से कितने ट्रायंगल हो गए इसमें, छः। और तो देखो कहीं नहीं बन रहा है, तो इसमें छोटा सा हो तो उसे गिन लेना चाहिए। वैसे भी इसमें कोई ट्रिक लग नहीं रही है, तो इसमें कितने ट्रायंगल हो जाएंगे, छः। तो देख पा रहे हो कुछ ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं पूछ रहा है, बहुत इजी क्वेश्चन है। इसमें क्या है अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ, उस विकल्प का चयन करें जो क्या है, निम्नलिखित संख्या श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह को प्रतिस्थापित करेगा। सीरीज का क्वेश्चन है, बहुत इजी है। पाँच पंद्रह तीस बीस, देखो पंद्रह में से पाँच के कितने बचे, पंद्रह में से पाँच गए दस, तीस में से पंद्रह गए पंद्रह, पचास में से तीस गए बीस, मतलब पाँच दस पंद्रह। किस तरह से इसमें क्या जुड़ रहा है, यहाँ पे दस, पंद्रह, बीस और पच्चीस। ये सही में आया क्या है? देखो इसमें जुड़ा है दस, ठीक है, इसमें पंद्रह, इसमें जुड़ा है बीस, तो दस पंद्रह बीस, तो इसमें क्या जुड़ेगा? पच्चीस, क्योंकि इनके बीच का जो डिफरेंस है वो कितना है? पाँच का, पाँच का, ओके। ऐसे अगले में पाँच का, तो इस तरह से जुड़ते जाएंगे, ओके। तो पचास प्लस पच्चीस, पचहत्तर आंसर होना चाहिए। देखो पचहत्तर आंसर दिया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, ये देखो क्वेश्चन, ये थोड़ा सा टफ क्वेश्चन दे दिया है, एक ही क्वेश्चन है जो कि टफ है ये। इसमें क्या दिया है कि पंद्रह अगस्त दो हज़ार अठारह को सप्ताह का कौन सा वार था। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है पर थोड़ा टफ है क्योंकि टाइम टेकिंग है, तो इसको मैं बताता हूँ। देखो इसके लिए क्या होता है कि पहले हम डेट निकालते हैं, डेट लिख लेते हैं कितनी डेट दी है, जैसे पंद्रह डेट दी है तो मैंने पंद्रह लिख लिया, ओके। फिर लिखते हैं मंथ का कोड, तो जैसे अगस्त है, अगस्त का कोड होता है दो, ठीक है, तो अगस्त का कोड लिख लिया हमने दो। फिर उसके बाद, उसके बाद दिया होता है जो हमारी ईयर्स दी होती है उसके लास्ट के टू डिजिट, जैसे अठारह, ठीक है, अठारह लिख लिया मैंने। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद आती है लीप ईयर्स कि दो हज़ार अठारह में कितनी लीप ईयर्स हैं, अठारह में, तो अठारह में चार लीप ईयर्स होंगी, अठारह बट्टे चार का डिवाइड कर देंगे तो चार लीप ईयर्स निकलेंगे, ओके। उसके बाद सेंचुरी का कोड होता है उसे लिखते हैं। सेंचुरी का कोड कितना होगा, दो हज़ार है तो दो हज़ार का छः होता है सेंचुरी का कोड। फिर इस सबको हम जोड़ देते हैं, तो देखो जोड़ो इन सबको कितना आएगा, पंद्रह और दो सत्रह, सत्रह और दस सत्ताईस, सत्ताईस और आठ, सत्ताईस और आठ पैंतीस, पैंतीस और दस पैंतालीस, ठीक है, ये हो गया पैंतालीस। तो पैंतालीस डेज आ रहे हैं। अब उसमें हम सात का डिवाइड करेंगे तो ये जाएगा तीन बचेगा शेष, ठीक है, छः सत्ते बयालीस, तीन शेष बचेगा। और ये तीन किसका कोड होता है, ये तीन होता है वेडनेसडे का, ओके। तो इस तरह से निकलेगा ये हमारा डे बुधवार। अगर इसे डिटेल में समझना है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना। पूरा कंसेप्ट है, काफ़ी अच्छा है, तो उसे पूरा बता दूंगा, ठीक है, या वीडियो के अंत में बता दूंगा। वैसे वीडियो बड़ी हो जाएगी, पंद्रह मिनट की तो हो चुकी है, तो पूछना चाहो पूछ सकते हो, ठीक है। सही में नहीं आया होगा मुझे पता है, अगर सही में आया होगा तो ठीक है, नहीं आया होगा तो पूछ लेना, ठीक है। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना, मैं बता दूंगा।
अच्छा, अगला क्वेश्चन है, राम और श्याम भाई हैं, ठीक है। <clears throat> तो देखो ऐसे क्वेश्चन कहीं भी दिखे तो इन्हें कैसे करना है, देखो समझो अच्छी तरह। राम और श्याम भाई हैं, ठीक है, तो ये क्या हो गया, राम हो गया, ये हो गया राम और ये हो गया श्याम, ठीक है। इस तरह से बराबर में लिखना है जो बराबर की एज के होते हैं, ठीक है, एज के नहीं मतलब जनरेशन के, ठीक है। पिता होगा तो ऊपर और जो इनके बच्चे होंगे वो नीचे, ठीक है। तो राम और श्याम और जो भाई बहन होंगे वो बराबर में, तो राम और श्याम क्या है भाई, तो मैंने बराबर में लिख दिए। सचिन सौम्या की, सचिन सौम्या के पिता हैं और सौम्या श्याम की बहन है। तो देखो ये श्याम है, श्याम की बहन है, यहाँ से तो कुछ रिलेशन निकल नहीं रहा है, सौम्या सचिन के पिता हैं। यहाँ पे आओ, ये क्या है श्याम, तो श्याम की बहन है क्या सौम्या, ये सौम्या क्या है बहन है, तो बहन भी हमें बराबर में लिखनी है। तो सौम्या क्या होगी श्याम की बहन, और इसे नेगेटिव से रिप्रेजेंट करते हैं जो फीमेल होते हैं, और जो वो होते हैं उन्हें पॉजिटिव। समझने के लिए वैसे ये तो नॉर्मल क्वेश्चन है, जो बड़े-बड़े आते हैं उनमें ऐसे करना पड़ता है, ये तो तुम एक दो बार अच्छी तरह पढ़ोगे तो सवाल कर दोगे, ठीक है। अब पूछ रहा है राम सौम्या की माँ से, राम सौम्या की माँ से कैसे संबंधित है। तो यहाँ बहुत समझने वाली एक बात यह है कि ये पूछ क्या रहा है, राम, राम का संबंध पूछ रहा है, ना कि सौम्या की माँ का। है ये पूछ रहा है राम का संबंध सौम्या की माँ से कैसे है, ठीक है। तो राम क्या है, सौम्या का पुत्री तो होगा, सौम्या राम की बहन है, सौम्या राम की बहन है, तो राम क्या होगा, राम उसकी माँ का पुत्री तो होगा, समझ में आया। तो सौम्या ये है, सौम्या की माँ यहाँ पे होगी माँ, ठीक है। तो सौम्या की माँ का ये क्या हुआ, ये बहन भाई हुए सब, तो ठीक है, इसकी ये माँ हुई ना, सौम्या की माँ है तो इसकी भी तो माँ होगी। तो ये पूछ रहा है राम सौम्या की माँ से कैसे संबंधित है, तो राम क्या है, राम पुत्र है, ठीक है। तो ये आंसर हो जाएगा डी। कोई कोई डी सी ऑप्शन करके आता है कि माँ का रिलेशन है, जैसे ये पेपर जिसने किया है वो सी लगा के आया है, ठीक है, इसमें क्या लगा है सी ऑप्शन। तो ये देखो ये थोड़ी बहुत गलतियाँ हो जाती हैं, इन्हें आपको सुधारना है, ठीक है। ये एक नंबर का क्वेश्चन है, इतना सिंपल था वो गलत हो गया जरा सी उसमें, तो समझना है कि पूछ क्या रहा है। अगर यहीं ये पूछता कि सौम्या की माँ का राम से कैसा संबंध है, तो वो हो जाता उल्टा माँ का संबंध है, ठीक है। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, थोड़ा जल्दी जल्दी करते हैं। देखो किसान का फल फसल से मतलब किसान क्या करता है, फसल उगाता है, तो मोची क्या करता है, मोची जूते सिलता है। ओके, आगे क्वेश्चन अगले पे चलो।
देखो ये क्या कह रहा है, ये आकृति दी है, बड़ा करते हैं, ये आकृति दी है, इसमें अगली आकृति पूछिए क्या होगी, समझना। ये क्या है, ये 45 के एंगल पे रोटेट की है क्लॉकवाइज, ठीक है। ये मैंने क्लॉकवाइज ये 45 का, ठीक है, 45 एंगल बना रही है। तो जब मैं इसको क्लॉकवाइज 45 का रोटेट कराऊंगा तो क्या हो जाएगा, ये ऐसे आ जाएगा, ठीक है, इस तरह से। और फिर 45 का तो ऐसे, फिर 45 का तो ऐसे, फिर 45 का तो ऐसे, ओके। तो देखो पहले वाले में, पहले वाले में ये था, ठीक है, दूसरे वाले में ये वाला था, तीसरे वाले में ये वाला, चौथे वाले में ये, पांचवे में कैसा आएगा, ऐसा। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा तुम्हारा सही, ओके। सही में नहीं आया हो पूछ लेना, वैसे सही में आ गए हो, बहुत सरल है, ठीक है। अच्छा इसमें क्या कह रहा है कि इसमें तीन आकृतियां, मतलब इसमें पूछ रहा है कौन सी डिफरेंट है, ठीक है। चार आकृति दी हैं, चार में से तीन सेम है, एक डिफरेंट है। देखो ये जो, उम, ये निशान है, ये ट्रायंगल बन रहा है एक, उसके बगल में है, ठीक है, उसके नज़दीक। देखो इसमें भी नज़दीक है, इसमें भी नज़दीक है, इसमें क्या है, इसमें एक का गैप है, तो ये बी ऑप्शन बिल्कुल अलग हो जाएगा, डिफरेंट तीनों से, ठीक है। आगे क्वेश्चन पे चलते हैं अगले पे। बहुत ईजी क्वेश्चन है, ना ही टाइम टेकन है, देख, देखते ही निकालने वाले हैं, बस प्रैक्टिस हो जाए, ठीक है। देखो इस क्वेश्चन को भी देखो, ग्यारह तेरह इकतीस, ऑप्शन में दिया तेरह इकतीस, क्यों दिया है समझो, बस इसी बात को समझो। सात तीन सौ छत्तीस मतलब क्यूब हो रहा है, सात का क्यूब, ग्यारह का क्यूब, क्यूब में से कितना घटाया सात, सात का क्यूब माइनस सात, ग्यारह का क्यूब माइनस ग्यारह, यह आंसर हो जाएगा। सात का क्यूब कितना होता है तीन सौ तैंतालीस माइनस सात, तीन सौ छत्तीस, और ग्यारह का क्यूब तेरह इकतीस, ठीक है, ग्यारह का क्यूब तेरह इकतीस और तेरह इकतीस माइनस ग्यारह, तेरह इकतीस माइनस ग्यारह, ये आंसर हो जाएगा तुम्हारा तेरह बीस, ठीक है। तो इसी तरह से सवाल है, बहुत इजी सवाल है। इसमें क्या पूछ रहा है, डिफरेंट पूछ रहा है, तो लंदन हो जाएगा, ठीक है। अफगानिस्तान, चीन, ब्राज़ील, लंदन, तो इसमें आंसर हो जाएगा डी लंदन, ठीक है। इसमें क्या कह रहा है, उसका सीरीज का सवाल है six nine fifteen twenty four, अगला क्या आएगा, ठीक है, सिक्स नाइनटीन सिक्स नाइन, ठीक है, नाइन्टी सॉरी, छः नौ पंद्रह चौबीस, ठीक है। इसमें अगला क्या आएगा, तो छः और तीन नौ, मतलब तीन जुड़ रहे हैं, ठीक है, नौ छः पंद्रह, छः जुड़ रहे हैं, तीन छः पंद्रह और नौ, समझ रहे हो, तीन तीन तीन, तीन दूनी छः, तीन तिरका नौ, तीन चौक बारह, कितने जुड़ने चाहिए बारह, forty twenty four plus twelve कितना हो जाएगा टू टू सिक्स, मतलब थर्टी सिक्स, आंसर होना चाहिए थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स है, ओके। अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया है, हाँ ये क्वेश्चन ठीक है काफ़ी। देखो देव, मनीष और अमन की वर्तमान आयु का योग कितना है? 84। ओके, पाँच वर्ष बाद उनकी आयु का योग, पाँच वर्ष बाद पूछ रहा है भाई, जाहिर सी बात है तीनों की एज में कितना कितना जुड़ जाएगा, पाँच पाँच, तो कितना जुड़ेगा टोटल पंद्रह, चौरासी और पंद्रह, चौरासी प्लस पंद्रह नाइन्टी नाइन, तो ये आंसर हो जाएगा। ठीक है, पाँच चार नौ, आठ एक नौ, तो ये आंसर हो जाएगा। देखने वाले सवाल हैं, ठीक है। ये पूछ रहा है बिजली वाट में मापी जाती है तो दबाव किसमें मापा जाता है? पास्कल में, जाहिर सी बात है, आंसर हो गया ए। अगला क्वेश्चन क्या है? A man is facing south, यह है डिस्टेंस का, ठीक है। क्वेश्चन को समझो थोड़ा। एक आदमी है जिसका चेहरा किसमें है? साउथ में है। साउथ मतलब इधर की side, okay. He then turn 90 degree his left, left मतलब नाइन्टी डिग्री घूम जाता है अपने लेफ्ट में, मतलब इधर की ओर, ठीक है। लेफ्ट इसका किधर होगा, ये तो हो गया राइट और ये हो गया लेफ्ट, ठीक है। तो 90 degree left, then 270 degree his right and finally 45 degree his left, in which direction he facing now. तो देखो इसमें क्या कह रहा है, एक आदमी साउथ की तरफ चेहरा करके बैठा है, ठीक है। चेहरा किधर है? साउथ की तरफ है, तो साउथ किधर है? नीचे की तरफ, ठीक है। तो एक आदमी है इधर की ओर चेहरा है, ठीक है। वह 90 डिग्री, 90 डिग्री क्या होता है लेफ्ट की तरफ, तो 90 डिग्री लेफ्ट की तरफ घूमेगा, ठीक है। Then 270, 270 his right, ठीक है, 270 his right, right घूमेगा तो दो सौ सत्तर, दो सौ सत्तर हो जाएगा, ये हो जाएगा 180 इधर, ठीक है, 180 प्लस 90, ठीक है, 180 तो इधर हो गया, प्लस 90 तो इधर की ओर चेहरा हो जाएगा, ठीक है। और his right and finally 45 degree his left, ठीक है, और 45 डिग्री his left मतलब इधर की तरफ। तो ये आंसर होना चाहिए तुम्हारा, ये कौन सा हो जाएगा, नॉर्थ और वेस्ट, ठीक है, नॉर्थ वेस्ट, तो ये आंसर हो गया नॉर्थ वेस्ट। सही में आया कि नहीं आया? तो देखो इस एक तो तरीका यही है जनरल तरीका, ठीक है, और एक दूसरा भी तरीका है कि जैसे एक एक साइड के जितने भी दिए हैं उनको ऐड कर लो। जैसे ही टर्न 90 डिग्री लेफ्ट और ही टर्न is 270 right, तो देखो 270 राइट, ठीक है, तो ये राइट एंगल मतलब 270 राइट में मुड़ा है, ठीक है, और 45 और 90 मतलब ये कितना हो गया, नब्बे माइनस नब्बे और पैंतालीस, इसे घटा देंगे, ठीक है। तो जितना निकलेगा उसे फिर राइट में घुमा देंगे। जैसे ये कितना हो गया, ये तुम्हारा हो गया 135 और 270 में से 135 गए, 10 में से 5 तो 5, और इधर बचा 26, 26 में से 13 तो 13, 135 किधर घूम जाएगा, राइट में, ठीक है। तो फेस किधर था, इधर, तो 135 राइट में घूमेगा तो किधर आएगा, ठीक है, 90 इधर और फिर 45 इधर, ठीक है। ये 135 का एंगल हो गया। तो ये दूसरा तरीका है, ये शॉर्ट है, तो इस तरह से भी कर सकते हैं। सही में आया कि नहीं आया, ठीक है। तो आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, शायद लास्ट क्वेश्चन है। इसमें क्या कह रहा है कि जो चार संख्याएं हैं उनमें से एक डिफरेंट है, उसे चूज करना है। कौन सी है, 63 है। देखो जो 53 है और 59 है और 47 है, ये क्या है, ये अभाज्य संख्या है, और तिरसठ क्या है, अभाज्य नहीं है, इक्कीस या तिरसठ ये कट जाती है तिरसठ, ठीक है। तो यही तिरसठ ये हो जाएगी अभाज्य संख्या। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना, और अगर कोई भी ए, मतलब कोई दिक्कत हो कि किसी क्वेश्चन में या किसी कोई सही में नहीं आ रहा हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर पूछें, ठीक है। तो thank you for watching video.